तो गाइस माइनक्राफ्ट 1.19 का अपडेट जब से आया ना डायमंड ढूंढना बहुत मुश्किल हो गया। तो रीज़न क्या है कि माइनक्राफ्ट 1.19 में ना डायमंड को बहुत ज़्यादा ना डिस्ट्रीब्यूट कर दिया है, मतलब माइनस वन से लेके माइनस फिफ्टी नाइन के बीच में ना पूरा का पूरा अलग अलग जगह पे कर। पहले क्या होता था, अगर हम 1.16 की बात करें तो माइनस ट्वेल्व अपना है ना एक फिक्स पॉइंट होता था, वहाँ पे हमको डायमंड किसी भी कीमत पे मिलने वाला था, मतलब किसी भी तरीके से माइन करे वही हमारा एक कोऑर्डिनेट था जहाँ पे हमको डायमंड बहुत ही ईजिली मिल जाता था। लेकिन वन आया तब तक वही था, लेकिन वन से चेंज हो गया, वन से ना माइनस फिफ्टी एट पे चला गया और 1.19 में पूरा का पूरा चेंज हो चुका है। मतलब अभी ना सिर्फ एक स्पेसिफिक कोऑर्डिनेट नहीं है जहाँ पे आप जाके ना डायमंड माइन कर सकते हो, अभी है ना बहुत ज़्यादा अलग अलग है ना पार्ट में उसको डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। जैसे कि अगर हम बात करें तो उसको तीन पार्ट में डिवाइड किया है। एक तो है ना हमारा माइनस फिफ्टी एट के आसपास मिल जाता है, वहाँ पे ना आपको मोस्ट ऑफ चांसेस होते हैं मिलने के, तो आप वहाँ पे माइन कर सकते हो। और दूसरा है माइनस थर्टी फाइव से माइनस फोर्टी फाइव के बीच में, तो वो वाले पार्ट पे भी आपको बहुत ईजिली मिल जाएगा। और तीसरा हमारा है माइनस ट्वेंटी फाइव से लेके ऊपर पे कहीं पे भी मिल जाएगा, वहाँ पे रेट बहुत कम होगा लेकिन वहाँ पे भी आपको मिल जाएगा। मतलब आप है ना माइनस में कहीं पे भी माइन करो आपको मिल जाएगा। तो अभी ना मैं आपको लास्ट में दिखाऊंगा कि उसका ना डिस्ट्रीब्यूट पॉइंट क्या क्या है। अभी मैं आपको बता दूं आप डायमंड कैसे ढूंढ सकते हो। तो माइनक्राफ्ट 1.19 में ना डायमंड ढूंढने के लिए आप है ना सबसे इजी ट्रिक यूज़ कर सकते हो। आप स्ट्रिप माइनिंग कर सकते हो माइनस फिफ्टी एट पे, और भी बहुत सारे अलग अलग मेथड है, लेकिन मैं आपको सिंपली एक बहुत ही ईजी वाला मेथड बताऊंगा। तो सबसे पहले तो आपको है ना बहुत सारे टॉर्चेस ले लेने के, खाने पीने की चीज़ें, आपको वाटर ले लेना ताकि लावा मिले तो आप उसको मतलब आराम से बंद कर सको, और एक स्वॉर्ड लेने का, कोई भी स्वॉर्ड ले सकते हो। और आपको एक बात याद रखनी है, अगर आप पिकेक्स लेते हो ना तो उसके ऊपर फॉर्चून 3 लगना चाहिए ताकि आपको है ना डायमंड का अमाउंट बहुत ज़्यादा मिले। तो चलिए आपको ना कहीं पे भी माइनिंग करना स्टार्ट कर देना है। आपको ना मैं सबसे पहले बता दूं माइनस फिफ्टी एट पे आप कहाँ पे डायमंड ढूंढ सकते हो। तो सबसे पहले तो आपको है ना यहाँ से खुदाई करना है, एकदम स्ट्रेट नीचे जा सकते हो, बस ध्यान रखना है कि नीचे अभी बहुत ही खतरनाक वाले केव आ चुके हैं तो आप मर भी सकते हो। और आपको आर्मर वार्मर शील्ड वील्ड नहीं भूलना, वो लेके जाना है। तो पहले मैं माइनस फिफ्टी एट पे चलता हूँ। तो यहाँ पे मैं माइनस फिफ्टी सेवन पे आ चुका हूँ, मैं थोड़ा सा और नीचे चलता हूँ। तो ये अपना है ना एक बहुत ही इजी पॉइंट होता है, यहाँ से आप डायमंड कोई भी डायरेक्शन में ढूंढ सकते हो, यहाँ पे मिलने के सबसे ज़्यादा चांस होते हैं। तो अगर आपको पता नहीं कौन से कोऑर्डिनेट पे माइन करना है तो सिंपली यहाँ पे आके कोई भी डायरेक्शन में आपको रैंडमली माइन करने लगना है, एक ना एक पॉइंट पे आपको डायमंड मिल जाएगा, क्योंकि यहाँ पे सबसे ज़्यादा डायमंड होते हैं। जितने भी तीन पॉइंट है ना डायमंड फाइंड करने के, ये वाला पॉइंट सबसे ज़्यादा यूजफुल है, यहाँ पे आपको सबसे ज़्यादा अमाउंट में डायमंड मिल सकते हैं, यहाँ पे चांसेस बहुत हाई होते हैं। लेकिन मैं आपको एक और बात बता दूं, भले यहाँ पे आपका चांसेस बहुत ज़्यादा डायमंड ढूंढने के, लेकिन यहाँ पे इतना जल्दी आपको नहीं मिल सकता। अगर आपका लक अच्छा है तो जल्दी मिल जाएगा, लेकिन अगर आपका लक अच्छा नहीं है तो आपको टाइम लगेगा। और आपको नाइट विजन का एडॉन भी अगर एक्टिवेट करना है कर सकते हो, या फिर आप टॉर्चेस लगा सकते हो। मैंने नाइट विजन का एडॉन लगा लिया है। तो यहाँ से ना हम अभी हमको क्या करना है, हमको स्ट्रेट माइनिंग करना है। आप कोई भी डायरेक्शन में कर सकते हो, ये पॉइंट है जहाँ पे आपको मिल जाएगा। आप चाहो तो ऊपर भी माइन कर सकते हो, मैंने आपको तीन पॉइंट बता दिया, आप कोई भी कोऑर्डिनेट में माइन कर सकते हो। अभी मैं आपको लास्ट बताऊंगा कि किस अमाउंट में डिस्ट्रीब्यूट हुआ और कहाँ पे सबसे ज़्यादा चांसेस है मतलब डायमंड फाइंड करने का।
तो सबसे पहले हम यहाँ पे फाइंड करते हैं। अभी है ना आपको एक ऐसी पिकेक्स रखनी है जिसमें अनब्रेकिंग लगी हो ताकि वो जल्दी टूटे ना, वरना हमारे ये जो नए ब्लॉक्स आए ना इसको तोड़ने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है और हमारी पिकेक्स बहुत जल्दी टूटती है। तो यहाँ पे फटाफट मैं स्ट्रेट माइनिंग करता हूँ और हमको एक ना एक पॉइंट पर डायमंड मिल जाएगा। अगर आपको स्ट्रेट माइनिंग पसंद नहीं है तो आप है ना मतलब स्ट्रिप माइनिंग कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पे मेरे को है ना पाँच ब्लॉक यहाँ से खड़े खड़े तोड़ने हैं, तो यहाँ से पाँच ब्लॉक मैंने तोड़ लिया, तो यहाँ तक मुझे कुछ नहीं दिखे। और ये डायरेक्शन में भी मेरे को सेम ऐसे ही करना है, यहाँ से मेरे को पाँच ब्लॉक आगे माइनिंग कर लेना है। तो देख सकते हो यहाँ पे ना हमको थोड़े थोड़े देर पे करना है। उसके बाद मेरे को वापस से ना यहाँ से दो ब्लॉक आगे जाना है और तीसरा ब्लॉक आगे जाने के बाद है ना मुझे यहाँ पे वापस से इसको माइन कर देना है कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पे आसपास जो भी होगा ना मुझे दिख जाएगा, इसमें टाइम लगेगा लेकिन इसमें आपका मिलने के चांसेस बढ़ जाते हैं। देख सकते हो लावा है यहाँ पे, तो फिलहाल मैं इसको बंद कर देता हूँ यहाँ पे और वापस मैं ना स्ट्रेट माइनिंग करता हूँ। ऐसे थोड़ा थोड़ा आगे जाने के बाद आपको कर देना माइनिंग, आपको दो ब्लॉक छोड़ के वापस से माइनिंग स्टार्ट करनी है। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा माइन करता हूँ, डायमंड हमको बहुत जल्दी मिल जाएगा। वैसे डायमंड का रेट घटा दिया है लेकिन आपको मिल जाएगा ये वाले कोऑर्डिनेट पे, देख सकते हो यहाँ पे लावा है। तो फिलहाल मैं बंद कर देता हूँ। और हाँ आपको है ना माइनस फिफ्टी एट कोऑर्डिनेट पे आपको लैपिस देखने मिलेंगे और बहुत सारे ना ये रेडस्टोन भी देखने मिलेंगे। ये वाले कोऑर्डिनेट पे आपको आयरन देखने नहीं मिलेगा, आयरन बहुत ज़्यादा कम होता है ये कोऑर्डिनेट पे। आयरन को है ना ऊपर शिफ्ट कर दिया गया है। तो देख सकते हो हमको यहाँ पे पहला हमारा डायमंड मिल चुका है। तो अभी देखते हैं यहाँ पे कितने हैं टोटल। तो हो सकता है यहाँ पे चार पाँच के आसपास हो। फिलहाल दो तो अभी पहले दो दो मिलते थे ना, तो उसको चेंज कर दिया। अभी ना तीन चार से तो ज़्यादा होता ही है। तो यहाँ पे ना देखते हैं हमारा एक है, दो है, और डोंट टेल मी कि यहाँ पे दो ही है। अभी अभी मैंने कहा यहाँ पे दो बहुत कम हो चुके, ओके देख सकते हो ज़्यादा है। तो यहाँ पे ना हमको तीन मिल चुके हैं, यहाँ पे भी खोल के देखता हूँ तो ओके टोटल तीन ही है, यहाँ पे और होना चाहिए, देख लेते हैं फटाफट हटा के चार है। तो देख सकते हो अभी है ना एक दो को हटा दिया, अभी है ना कम से कम आपको तीन या चार मिलेंगे। तो इसको माइन करता पहला दूसरा तीसरा। तो अगर मैं नॉर्मल पिकैक्स से माइन करता तो यहाँ पे मुझे तीन ही मिलते हैं, लेकिन अगर मैंने इसको फॉर्चून थ्री से माइन किया तो देख सकते हो चार से डायरेक्ट मुझे बारह मिले। मतलब आप सोच सकते हो कितना ज़्यादा, एक का तीन मिला। और आप ये कोऑर्डिनेट देख सकते हो। अभी मैं आपको अपना सीड दिखा देता हूँ, आप यहाँ पे आके चेक कर सकते हो कि मैं सच बोल रहा हूँ या झूठ बोल रहा हूँ। तो गाइस आप लोग मेरा है ना यहाँ पे सीड देख सकते हो, ये मेरा सीड है minus twenty five ninety two thirty nine zero thirty two seventy seven sixty seven twenty three eighty four और जीरो जीरो। ये जावा और पॉकेट दोनों में वर्क करेगा, बेडरॉक में भी करेगा। तो आप आके और ये कोऑर्डिनेट पे देख सकते हो, आपको खुद यहाँ पे डायमंड देखने मिल जाएगा अगर आपको यकीन नहीं हो रहा तो। तो अभी मैं आपको बताता हूँ कि डायमंड है ना कितने अमाउंट में कहाँ कहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट हुआ है। इस तरीके से आप डायमंड माइन कर सकते हो। आपको सिंपली स्ट्रिप माइनिंग करनी है या फिर आप है ना स्ट्रेट माइनिंग कर सकते हो, दोनों वर्क करता है। अगर आप जावा में है ना अगर माइनिंग करते हो तो उसमें अलग अलग ट्रिक है, आप वो यूज़ कर सकते हो, बहुत ईजी है फाइंड करना। और आपको फॉर्चून रखना है ताकि आपको ज़्यादा मिले। अगर आपके पास फॉर्चून नहीं है स्टार्टिंग में तो कोई बात नहीं, आप है ना इंचेंटिंग टेबल से ले सकते हो, आपको थोड़े से एक्सपी चाहिए और ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए।
तो अभी मैं आपको बताता हूँ कि Minecraft 1.19 में ना डायमंड को कहाँ कहाँ डिस्ट्रीब्यूट किया और कितने अमाउंट में किया है। तो अभी ना हम यहाँ से नीचे चलते हैं और मैं आपको टोटली दिखाता हूँ। तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पे तो आपको डायमंड देखने नहीं मिलेगा, यहाँ पे आपको आयरन, कोल और कॉपर ये तीन चीज़ एकदम भर भर के मिलेगा और आपको थोड़ा बहुत अमाउंट में लैपिश मिलेगा। आपको है ना रेड स्टोन यहाँ पे देखने नहीं मिलेगा। आप जैसे जैसे नीचे जाओगे आपकी रेयरिटी बढ़ते रहेगी। जैसे कि हमें ना ट्वेल्व लेवल पे आते हैं जहाँ पे पहले डायमंड मिलता था तो वहाँ पे एक भी आपको डायमंड देखने मिलने नहीं मिलेगा। वहाँ पे आपको ना गोल्ड और आयरन सबसे ज़्यादा अमाउंट में देखने मिलेगा। हमें ना यहाँ से नीचे चलते हैं, आप देख सकते हो जैसे जैसे आप नीचे जाओगे कोल देखने नहीं मिलेगा। माइनस में ना कोल आपको एक भी नहीं देखने मिलेगा, बहुत ही रेयर चांस है आपको कोल मिले। कोल आपको ना मतलब माइनस वन से लेके ऊपर ही मिलेगा। अगर आप उससे नीचे चले जाओगे तो आपको एक भी कोल देखने नहीं मिलेगा। देख सकते हो यहाँ पे आपको आयरन भर भर के मिलेगा। माइनस है ना पच्चीस से ऊपर आपको है ना बहुत ज़्यादा आयरन देखने मिलेगा। आपको दूर दूर तक देख सकते हो आयरन ही आयरन यहाँ आपको देखने मिलेगा। रेड स्टोन भी यहाँ पे स्टार्ट होता है। जैसे जैसे आप नीचे जाओगे देख सकते हो माइनस अठारह पे आपको यहाँ पे यहाँ पे डायमंड मिलना स्टार्ट हो चुका है। जैसे कि स्टार्टिंग में ही मैंने आपको बता दिया माइनस है ना ट्वेंटी फाइव से माइनस थर्टी फाइव पे है ना अपना एक पॉइंट है डायमंड फाइंड करने का, देख सकते हो ये हमारा वही पहला पॉइंट है। यहाँ पे आपको डायमंड बहुत ही ज़्यादा अमाउंट में मिलता है, मतलब एकदम ज़्यादा नहीं मिलता, ठीक ठाक मिलता है। यहाँ पे आपको फाइंड करने में तकलीफ होगी लेकिन आपको मिल जाएगा। और हमारा दूसरा पॉइंट है माइनस थर्टी फाइव से माइनस फोर्टी फाइव तक, ये हमारा दूसरा पॉइंट है। यहाँ पे ना मतलब इक्वली अमाउंट में मिलता है, ज़्यादा नहीं मिलता बट ठीक ठाक अमाउंट में मिल जाता है। और जो हमारा तीसरा पॉइंट है वह माइनस फोर्टी फाइव से माइनस फिफ्टी एट के बीच में, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ये वाले लेवल पे ना हम माइनस फिफ्टी सिक्स पे आ जाते हैं। तो यहाँ से आपको डायमंड देख सकते हो कितना देखने मिलेगा। अगर मैं चलता हूँ यहाँ पे तो देख सकते हो यहाँ पे ज़्यादा ज़्यादा मिलता है, लेकिन है ना यहाँ पे उसकी रेयरिटी थोड़ी बढ़ा दी गई है, मतलब इसको ढूंढना थोड़ा मुश्किल हो गया है। पहले जैसा नहीं है कि आपको मतलब थोड़ा थोड़ा माइंड कॉल मिल जाएगा। अगर आपको बेस्ट अमाउंट में चाहिए तो आपको ये वाले लेवल पर रहना पड़ेगा। देख सकते हो माइनस है ना पचास से माइनस फिफ्टी वन, आप लोग देख सकते हो यहाँ पे आठ है। और आगे चलो तो यहाँ पे भी एक देखने मिलेगा, थोड़ा और आगे चलो तो यहाँ पे देखने मिलेगा, फिर आगे चलो यहाँ पे देखने मिलेगा, देख सकते हो। तो माइनस फिफ्टी वन से माइनस है ना फिफ्टी, मतलब ये दो कोऑर्डिनेट पे ना डायमंड की पॉसिबिलिटी को बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया है, देख सकते हो। यहाँ पे भी है, उसके बाद आगे चलो तो देख सकते हो यहाँ पे भी है। अगर मैं नीचे फिफ्टी एट पे आता हूँ तो देख सकते हो यहाँ पे है, लेकिन बहुत ज़्यादा कम कर दिया गया है। यहाँ पे दूर दूर तक जाने पे आपको देख सकते हो इतने दूर यहाँ पे दो चंक में एक भी नहीं है, ऊपर आपको देख सकते हो मिलेगा देखने। तो इस तरीके से ना डायमंड को सेपरेट कर दिया गया है, आपको एक कोऑर्डिनेट पे नहीं मिलेगा। और आपको एक और चीज़ दिखा दूँ, आयरन आपको देख सकते हो ये वाले कोऑर्डिनेट पे आपको कितने कम आयरन देखने मिलते हैं। इतना दूर घूम रहा हूँ फिर भी यहाँ पे देख सकते हो दो आयरन, दो आयरन, मतलब आयरन को है ना बहुत ज़्यादा कम कर दिया, रेड स्टोन को बढ़ा दिया है। और लैपिस की बात करें तो लैपिस के अगर मैं आपको कोऑर्डिनेट दूँ तो माइनस फोर्टी फाइव से माइनस थर्टी फाइव के बीच में आपको भर भर के कोऑर्डिनेट मिलेंगे, उसके ऊपर आपको और भी ज़्यादा मिलेगा। और गोल्ड के भी यही कोऑर्डिनेट है माइनस थर्टी फाइव से माइनस फोर्टी फाइव के बीच में। और अगर मैं आपको ना मतलब आयरन के सेपरेट बता दूँ तो आयरन आपको ना माइनस मतलब सिक्सटी के ऊपर आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा, माइनस सिक्सटीन के ऊपर देख सकते हो। यहाँ से आयरन स्टार्ट होते हैं, आयरन ही आयरन देख सकते हो, यहाँ पे आयरन, वहाँ पे आयरन देख सकते हो, पूरा का पूरा आयरन कोल ये सब भरा पड़ा है। तो अगर आपको डायमंड चाहिए तो आप माइनस थर्टी फाइव से नीचे ही रहोगे तो सही रहेगा, और माइनस फिफ्टी के आसपास रहोगे तो और भी ज़्यादा सही रहेगा।
तो ये हमारा कोऑर्डिनेट है, इसको ना मतलब 1.19 में बहुत ज़्यादा चेंज कर दिया और डायमंड ढूंढना है ना बहुत मुश्किल कर दिया है, पहले जैसा नहीं रहा है। 1.16 में तो एक कोऑर्डिनेट था, आप वहाँ पे जाओ मिल जाएगा। अब देख सकते हो यहाँ पे ना पूरा आयरन का लाइन देख सकते हो, आयरन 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 आयरन, कितने ज़्यादा आयरन। अगर आप फॉर्चून 3 से तोड़ो तो आपका तो भाई लकी कितना खतरनाक होगा। देख सकते हो यहाँ पे आयरन की कमी है क्या, आयरन फार्म भी इतने आयरन नहीं दे, दे सकता जितने अगर आप इसको फॉर्चून से माइन करोगे। देख सकते हो यहाँ पे आयरन का पूरा का पूरा पहाड़ है एक्चुअली, अगर सच बोलो तो। देख सकते हो आयरन आयरन, मतलब कुछ ज़्यादा आयरन नहीं है यहाँ पे, आयरन की क्वांटिटी को बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया है। आप है ना यहाँ से उसके ना लेवल्स भी देख सकते हो, यहाँ पे आ सकते हो। देख सकते हो डायमंड ना माइनस ट्वेंटी सेवन पे भी देखने मिल सकता है, माइनस सेवेंटी, तो उसको डायमंड को बहुत ज़्यादा अलग अलग कर दिया, आपको ढूंढने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगी। लेकिन एक बेस्ट कोऑर्डिनेट मैंने आपको बता दिया, आप वहाँ पर जाके डायमंड को माइन कर सकते हो बहुत ईजिली।